बगोदर प्रखंड के खेतको गाउं के नफ निर्मान स्वेम सहायता समू के काटधारियों ने सुक्रवार को बैठक किया। काडधारियों के द्वारा डीलर पर तीन महीने का अनाज वित्रन करने की अधिकारियों के पास की गई सिकायत की बावजूद किसी तरह की कारवाई नहीं होने पर अपत्ती जताई गई बैठक में निर्णे लिया गया कि डीलर के द्वारा तीन महिने का अनाज वित्रन नहीं किये जाने पर प्रखन्द मुख्याले में धर्ना दिया जाएगा काडधारियों ने गाउं के ही दूसरे डीलर के पास काड स्थानान त्रिप्त करने की तैयारी सुरू करने का निर्णय लिया बता दे कि काटधारियों ने एक सप्तापुर अधिकारियों को आवेदन देकर डीलर पर जन्वरी से मार्च तक अनाज वित्रन नहीं किये जाने की सिकायत की थी हलांकी सिकायत के एवज में 27 मार्च को SDM एवं बगोदर बीडियो के द्वारा गाउं पहुचकर मामले की जान्च की थी उस समय अधिकारियों ने कहा था कि डीलर पर लगाये गए आरोप जान्च में गलत पाया गया है बगोदर से धर्मेंद्र पाठक की रिपोर्ट